ढूंढने का ऑप्शन जो दिखाई दे रही है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देनी है। देखिए अब यहाँ से जो है पटना से यहाँ पर जो जो ट्रेन मुंबई जाएगी, मुंबई के लिए रवाना होगी, यहाँ पर आप लोग पता कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ एंड्रॉयड ऐप रिव्यू टू। आज की इस वीडियो की मदद से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, यदि आप भी कहीं से कहीं का सफ़र करना चाहते हैं ट्रेन से और आप train ke bare me पता करना चाहते हैं कौन सा ट्रेन कितने बजे है और कौन सा ट्रेन कहाँ से है, तो आज की इस वीडियो की मदद से आप लोग जान जाएंगे कि किस तरीके से जो है आप घर बैठे ट्रेन को पता कर सकते हैं और ट्रेन को अपनी mobile की मदद से देख सकते हैं। तो सबसे पहले जो यहाँ पर मैं बता दूं आप लोगों को जो है, यदि आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है या फिर ये वाला स्मार्टफोन है जिसको कि आप लोग स्क्रीन टच भी बोलते हैं, तो आप इस एप्लीकेशन को यूज कर पाएंगे और इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। और यदि आपके पास कीपैड फ़ोन है तो उसमें थोड़ी आपको प्रॉब्लम हो सकती है या फिर जो हो सकता है कि आपका पता भी ना चले। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से जो है आपको अपने ट्रेन को पता करनी है। देखिए आपको सबसे पहले अपनी mobile फ़ोन के प्ले स्टोर में आनी है, इसे हम लोग प्ले स्टोर बोलते हैं। इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से जो है आपको सर्च का एक ऑप्शन देखने को मिलेगी। सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से एक एप्लीकेशन लिखिए, W H E R U R I S is I M I my और इस तरीके से ट्रेन। अब देखिए जैसे ही आप वेयर is my train लिखेंगे, यहाँ पर देखिए एप्लीकेशंस में 100 मिलियन का डाउनलोड है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 100 मिलियन प्लस का डाउनलोड है और यहाँ पर देखिए 4.3 का एप्लीकेशंस में रेटिंग है। आपको जो है इस एप्लीकेशंस को ओपन कर लेनी है, लेकिन मैं आपको इस एप्लीकेशंस की कुछ बेनिफिट बता देता हूँ, इस एप्लीकेशंस में क्या-क्या बेनिफिट दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए इसके ऊपर क्लिक करते हैं एप्लीकेशंस के ऊपर और देखिए यहाँ पर अबाउट this app का ऑप्शंस देखने को मिल रही है। इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ जो अबाउट this app का ऑप्शंस देखने को मिल रही है इसके ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए इस एप्लीकेशंस में आप लोग क्या-क्या कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो है where is my train a unique train app this display live train. यहाँ पर इस एप्लीकेशंस की मदद से आप लोग पता कर सकते हैं ट्रेन का time table, running status, without internet, no ads. तो यहाँ पर इस तरीके से इस एप्लीकेशंस को आप लोग यूज कर पाएंगे और इस एप्लीकेशंस को मैं आप लोगों को यूज करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा। और देखिए इस एप्लीकेशन में जो यहाँ पे ऊपर इन्होंने बताया कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, इन्हों ये इन्होंने इसे इसे फिक्स कर रहे हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर जो ट्रैक इस तरीके से दिखाई दे रही है, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम, यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो व्हाट्स, यहाँ पर देख लीजिए जो जो इसमें न्यू दिए गए हैं इस एप्लीकेशंस में, यहाँ पर ये बताया गया है। देखिए इस एप्लीकेशंस में क्या क्या नए दिए गए हैं। देखिए what is new, देखिए यहाँ पर सारा कुछ दिखाई दे रहा है।
सब कुछ बताया गया कि इस एप्लीकेशन में क्या-क्या किया गया है। तो यहाँ पर देखिए इस एप्लीकेशन को आप लोग किस तरीके से यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जो है इस एप्लीकेशन को अपने mobile फ़ोन में डाउनलोड कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ ओपन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो चलिए मैं आपके सामने आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। मैंने इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल आपके सामने किया और इसके बाद जो है मैं एप्लीकेशंस को ये वाला जो इंस्टॉल का ऑप्शंस देखने को मिल रही है इसे क्लिक कीजिए और इस तरीके से जो है एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर लीजिए। तो देखिए एप्लीकेशंस जो है इंस्टॉल हो रही है, थोड़ी सी वेट कर लेती हैं और इसके बाद जो है एप्लीकेशंस इंस्टॉल हो जाएगी। देखिए 98% हो गई है, अब कुछ ही समय बची है, एप्लीकेशंस पूरी इंस्टॉल हो जाएगी। और देखिए एप्लीकेशंस इंस्टॉलिंग अब हो रही है और इसके बाद जो है ओपन का ऑप्शंस देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशंस जो है ओपन का ऑप्शंस देखने को मिल रही है। एप्लीकेशंस में एप्लीकेशंस में ओपन के ऊपर क्लिक कीजिए, ये जो दिखाई दे रही है। और इसके बाद देखिए यहाँ आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ से जो आपको यहाँ पर वो लैंग्वेज अपनी सेलेक्ट कर लेनी है जिसे कि आप यूज करना चाहते हैं, जैसे कि हिंदी, बंगाली, मराठी, जिस भी लैंग्वेज में आप इसे यूज करना चाहते हैं इसे कर लेनी। तो मैं हिंदी करना चाहता हूँ, मैं हिंदी के ऊपर क्लिक करता हूँ। देखिए यहाँ पर जो आप लोगों को सबमिट का जो ऑप्शन देखने को मिल रही है, इस सबमिट के ऊपर क्लिक कर देनी है। अब देखिए यहाँ पर जो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगी। अब देखिए मैं आप लोगों को इस एप्लीकेशन का भी जो है खासियत बताता हूँ। देखिए आप जैसे कि मान लीजिए पटना से मुंबई जाना चाहते हैं, तो यहाँ से जो आपको दिखाई दे रहा है इस स्टेशन से इस स्टेशन तक, तो पहले नंबर पर जो है आपको वो स्टेशन डालनी है जहाँ से कि आप जाना चाहते हैं, और सेकंड नंबर पर आपको वो स्टेशन डालनी है कि जहाँ तक आप जाना चाहते हैं। तो पहले नंबर पर मैं डाल देता हूँ, मैं जो जाना चाहता हूँ कहाँ से, पटना से मुंबई। तो ये रहा पटना, पटना जंक्शन, और ये रहा यहाँ पर मुंबई, मुंबई जंक्शन। तो देखिए यहाँ पर जो मैंने डाल दिया मुंबई। और इस तरीके से देखिए जब आप मुंबई देखेंगे तो यहाँ देखिए मुंबई में भी आपका बहुत सारा ऑप्शंस दिखाई देगा, जैसे कि मुंबई, मुंबई सेंट्रल। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो दिखाई दे रही है Mumbai, Mumbai central, Mumbai central local और पटना जंक्शन। जैसे कि आप डालेंगे तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग यहाँ पर पटना लिखेंगे तो पटना साहिब और पटना जंक्शन दो नाम दिखाई दे रहे हैं। जो भी आपका नाम यहाँ पर आपको सही लगे और जो भी आप जहाँ जाना चाहते हैं यहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे। तो मैं पटना जंक्शन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं मुंबई कर लेता हूँ। और ट्रेन ढूंढने का ऑप्शन जो दिखाई दे रही है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देनी है। देखिए अब यहाँ से जो है पटना से यहाँ पर जो जो ट्रेन मुंबई जाएगी, मुंबई के लिए रवाना होगी, यहाँ पर आप लोग पता कर सकते हैं। जैसे कि देखिए Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaja terminus super fast express. देखिए ये ट्रेन कितने बजे है, बारह पचपन से बारह पचपन सुबह से छः बजे ए एम तक है। और ये ट्रेन जो है सिर्फ और सिर्फ मंडे को चलती है। और इसका जो है प्राइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चार सौ बीस रुपये दिखाई दे रही है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं।
और यहाँ पर देखिए इस एप्लीकेशन में जो है यहाँ जो जी एन लिखा हुआ है इसका मतलब होता है जनरल, यानी कि यदि आप लोग जो है जनरल में जा कर के बैठ के जाते हैं तो आपको चार सौ बीस रुपये देने होंगे। ये आपका ट्रेन नंबर रहा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये आपकी जो है ट्रेन नंबर है वन टू थ्री, ये सब जो नंबर आपकी ट्रेन की। इसी तरीके से नीचे की तरफ में यदि आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए बांद्रा टर्मिनस हमसफ़र एक्सप्रेस है एक, जो कि देखिए सिर्फ ट्यूसडे को चलती है, आप लोगों ने देखा। नीचे की तरफ आप यदि स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ देखिए दूसरा ट्रेन है, यहाँ पर ये जो है फ्राइडे को सिर्फ चलती है, यहाँ पर देखिए। और यहाँ पर नीचे की तरफ में एक ट्रेन और है, यहाँ पर देखिए मंडे और ट्यूसडे को यह ट्रेन चलती है, Mumbai L T T express यहाँ पर देखिए। और इसी तरीके से आप लोग जो यहाँ पर इस तरीके से ट्रेन देख सकते हैं, कितनी सारी ट्रेन है और ट्रेन का पता भी कर सकते हैं और पैसे भी यहाँ से पता कर सकते हैं आप जो यहाँ से। अब मैं जो है एक ट्रेन को और सर्च करता हूँ, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ अपनी एक सिटी को नाम भागलपुर जंक्शन टू यहाँ से कर लेता हूँ मैं आनंद विहार, आनंद विहार जंक्शन। देख सकते हैं। यदि मैं आनंद विहार कर रहा हूँ तो अभी तो सर्च में नहीं आया, चलिए मैं दिल्ली ही कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए नई दिल्ली, इस तरीके से दिल्ली जंक्शन दिखाई दे रही है, तो मैं यहाँ से कर लेता हूँ गाजियाबाद, गाजियाबाद जंक्शन दिखाई दे रही है, तो चलिए मैं यहाँ से कर लेता हूँ। देखिए यहाँ से जो ट्रेन दिखाई दे रही है, मैंने आनंद लिखा, आनंद विहार टर्मिनल, विहार टर्मिनल दिखाई दे रही है। देखिए इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जो ट्रेन ढूँढने के ऊपर यदि मैं क्लिक करूँ तो देखिए यहाँ पर जो क्या होता है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। देखिए विक्रमशिला एक्सप्रेस दिखाई दे रही है जो कि रोज़ चलती है और अब इसका प्राइस जो देख सकते हैं तीन सौ तीस रुपये हो गई है। शायद पहले जो थी, पहले शायद पहले दस रुपये बीस रुपये हो सकती थी, कम थी, मुझे शायद उतने अच्छे से याद नहीं है पहले कितनी थी। तो इसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं ये ट्रेन को तीन सौ तीस रुपये दिखाई दे रहे हैं, आनंद विहार टर्मिनल गरीब रथ एक्सप्रेस, ये सारे ट्रेन दिखाई दे रहे हैं, देख सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग इस एप्लीकेशन की मदद से ट्रेन की पता लगा सकते हैं। और यदि ट्रेन कहाँ पे ये देखना चाहते हैं तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए और देखिए आपके mobile में इंटरनेट यदि रहेगा तो देखिए हाथीदा जंक्शन में अभी ट्रेन है और ट्रेन जो है यहाँ से जो है आनंद विहार से खुल चुकी है, यहाँ से जो है सॉरी भागलपुर से खुल चुकी है और आनंद विहार टर्मिनल पहुँचने वाली है। देखिए भागलपुर से ट्रेन खुल चुकी है ग्यारह पचास में और पहुँच चुकी है अभी देख सकते हैं हाथीदा जंक्शन में। इसी तरीके से ये जो है दिल्ली पहुँच जाएगी, आनंद विहार टर्मिनल पहुँच जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। इसी तरीके से आप लोग जो है इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं और इसकी मदद से जो है ट्रेन को देख सकते हैं। और यदि आप लोग देखना चाहते हैं कि ट्रेन जो है कितने नंबर प्लेटफॉर्म से है, तो यहाँ पर देखिए ये जो है आपका प्लेटफॉर्म नंबर दिखाई दे रही है।
ये जो है आपका प्लेटफॉर्म नंबर दिखाई दे रही दो तीन, ये सब आपका प्लेटफॉर्म नंबर है। तो प्लेटफॉर्म नंबर देखने के बाद भी जो है आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। तो इसी तरीके से आप लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। एक बार मेरे साथ जो है एप्लीकेशन में हो गई थी, हो सकता है एप्लीकेशन में कुछ प्रॉब्लम होगी, प्लेटफॉर्म नंबर कोई और दिखाया और जब मैं गया तो कोई किसी और प्लेटफॉर्म नंबर पर ट्रेन थी। तो होती कभी कभी मिस्टेक एप्लीकेशन ही है, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से आप लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही।